हेलो ट्रेडर्स, आजकल मार्केट बहुत ज़्यादा साइडवे मोमेंटम कर रहा है और इस साइडवे मोमेंटम की वजह से क्या होता है कि हमें कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस को फेस करना पड़ता है या फिर हमें ओवर ट्रेडिंग करना पड़ जाता है कभी ना कभी मार्केट में। बट ऐसा एक स्ट्रेटजी हो, ऐसा एक सेटअप हो जहाँ पे आपका मार्केट आपके पोजीशन पे आएगा तभी आपको ऑर्डर लेना है और ये कहीं ना कहीं पर डे आपके चार्ट पे बनता हुआ दिखेगा, जिसको आप अगर अच्छे से फॉलो करते हो, रिस्क मैनेजमेंट सही से मैनेज करते हो तो आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। तो जी हाँ, आज हम लोग बात करने वाले हैं कैसे हम लोग एडवांस सीपीआर को हम लोग कैसे ऐड करने वाले हैं, किसके साथ, वीवीएफ के साथ। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग एग्जैक्टली यहाँ पे सीखने वाले हैं वन मिनट Scalping Strategy. ठीक है, यहाँ पे हम लोग वन मिनट Scalping Strategy सीखने वाले हैं, जिसमें मैं सारा चीज़ बताने वाला हूँ। एंट्री आप कैसे कर सकते हो, स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है, ट्रेल कैसे करना है, इंडिकेटर कैसे फॉलो करना है। साथ ही साथ मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कौन सा एग्जैक्ट टाइम पे आपको ट्रेड करना है और कौन सा एग्जैक्ट पोजीशन पे आपको एंटर करना है, क्योंकि आपको पता है कि सेटअप सबके पास होता है, फिर भी आपको लॉस क्यों होता है, क्योंकि आपका कहीं ना कहीं एंट्री सही नहीं होता और रिस्क मैनेजमेंट आपका सही नहीं होता। सारा डिटेल मैं आपको कवर करने वाला हूँ, इसलिए आपको परेशान नहीं होना। वीडियो कंटिन्यू करते हैं। आपको क्या करना है, सबसे पहले चार्ट पे आ जाना है। चार्ट पे आने के बाद आपको इंडिकेटर सेक्शन में जाना है। यहाँ पे एक इंडिकेटर लगाना है जिसका नाम है वी वैप। सारा सेटिंग इसका डिफ़ॉल्ट रहेगा, कुछ भी इसमें चेंज नहीं करना, ठीक है। हमारे पास वी वैप पहले से ही हमारा एडवांस इंडिकेटर में है, इसलिए मैं इसको यूज़ करूँगा। साथ ही साथ मैं यूज़ करने वाला हूँ इसमें डी सी पी आर, ठीक है। डी सी पी आर, इसमें मैं डेली सी पी आर यूज़ करने वाला हूँ। और कौन सा डेली सी पी आर, जो मार्केट के साथ करंट मार्केट का चेंज होता रहता है, वो डेली सी पी आर नहीं जो एक बार मार्केट में बन जाता है और पूरे दिन भर के लिए मार्केट में रहेगा। दो चीज़ यहाँ पे पता चल गया हम लोग क्या यूज़ करने वाले हैं, वी वैप और डी सी पी आर यूज़ करने वाले हैं। अब आता है बात टाइम फ्रेम का, ये कौन सा टाइम फ्रेम पे हम लोग ट्रेड करेंगे। तो ट्रेड हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं, अगर इंडियन मार्केट में आपको करना है, आपको स्टॉक में करना है, आपको इंडेक्स में ट्रेड करना है, तो आप क्या करोगे, वन में टाइम फ्रेम चूज़ करोगे। लेकिन अगर आपको Forex में करना है, अगर आपको crypto में करना है, तो आप यहाँ पे फाइव में टाइम फ्रेम यूज़ करोगे और फिफ्टीन में टाइम फ्रेम यूज़ करोगे। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये setup same to same setup crypto और Forex में भी बहुत अच्छा वर्क करने वाला है। आपको मैं चार्ट पे दिखा भी दूंगा, लाइव एग्जांपल में आपको दिखा भी दूंगा। Crypto for forex twenty four into five and twenty four into seven open रहता है, वहाँ पे आपको एग्जाम्पल भी दिखाने में अच्छा रहेगा, क्योंकि मार्केट अभी इंडियन मार्केट तो ऑफ हो चुका है, Forex crypto मार्केट में भी आपको दिखाऊंगा तो समझ में आ जाएगा कि सही में सेटअप वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। तो चलिए पहले मैं इंडियन मार्केट से स्टार्ट करता हूँ। मैं कोशिश करूँगा कि Banknifty हो, Nifty हो, फिन निफ्टी हो या फिर कुछ स्टॉक हो, उसको मैं कवर कर लूँ, उसके बाद मैं उसके Forex और crypto की तरफ जाऊँ। तो यहाँ पे मैं चार्ट पे आ जाता हूँ। सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे मैं वन में टाइम फ्रेम पहले से लगा कर रखा हूँ। वन में टाइम फ्रेम लगाने के बाद मुझे इंडिकेटर में जाना है। इंडिकेटर सेक्शन में जाने के बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, जो डी सी पी आर है उसका वैल्यू मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया, डे डे कर दिया है। और उसके बाद जो हमारा वी वैप है इसको मैं अभी ऑफ कर दूँगा। जो हमारा वी वैप है इसको मैं यहाँ पे वी वैप को ऑन कर लिया हूँ। तो दो सेटिंग मेरा ऑन है।
इसको मैं यहाँ से ओके करूँगा और इसको यहाँ से मैं लगा लूँगा। अब ये मेरा यहाँ पे लग चुका है। अब एंट्री कहाँ पे बनेगा, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है, ये नहीं होता कि चार्ट पे आपने इंडिकेटर लगा लिया, इंपॉर्टेंट ये होता है कि कहाँ पे आप एंट्री करोगे, एग्जैक्ट पोजीशन कौन सा होगा जहाँ पे एंट्री करोगे। तो एंट्री आपका बनेगा जब VWAP plus DCPR, जब VWAP और DCPR same position पे होगा, सेम पोजीशन, VWAP और DCPR जब एक पोजीशन पे होगा तभी आपको बाई एंड सेल करना है। अब क्वेश्चन ये आता है कि मान लीजिए कि VWAP हमारा ऊपर की तरफ हो, ठीक है, VWAP हमारा ऊपर की तरफ हो, जो हमें बता रहा है कि यहाँ पे हमें कॉल लेना चाहिए, बट वहीं पे DCPR यहाँ पे रेड है, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें ऐसे ट्रेड को इग्नोर करना है जब ये दोनों एक जैसा होगा। एग्जाम्पल समझिए कि अगर VWAP यहाँ पे देखोगे, VWAP ऊपर की तरफ जा रहा है, ये ब्लैक लाइन VWAP है, VWAP जब ऊपर की तरफ जा रहा है और ये जो पूरा ग्रीन जोन है ये भी ऊपर की तरफ जा रहा है, तो यहाँ पे हमें कॉल का ट्राई करना है। बट कहाँ पे करना है, जब दोनों एक पोजीशन पे होगा। कहाँ पे होगा वो भी मैं आपको चार्ट में दिखाऊंगा। तो चलिए पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं और अच्छे से आपको समझा पाऊंगा। यहाँ पे आप देखोगे, ये एग्जैक्ट पोजीशन पे देखोगे तो VWAP, VWAP क्या कर रहा, फॉल कर रहा वन में टाइम फ्रेम पे। थोड़ा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से थोड़ा दिख सके। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो VWAP क्या कर रहा, फॉल कर रहा, और DCPR भी यहाँ पे क्या है, रेड है। मतलब एग्जैक्ट हमें पता चल चुका है कि इस पोजीशन पे अगर मैं एंट्री करूँगा तो कहीं ना कहीं मुझे one is to five, one is to ten का भी ट्रेड भी आराम से दिख सकता है। और अगर किसी पर्सन ने यहाँ पे एंटर किया होगा, अगर मान लीजिए कि किसी ने यहाँ पे शॉर्ट किया होगा इस पोजीशन पे और स्टॉप लॉस इसी कैंडल के हाई पे रखा होगा, कितना पॉइंट का स्टॉप लॉस आया, 16 पॉइंट का। कितना पॉइंट का मोमेंटम उसे मिला, लगभग 220 पॉइंट का। One is to thirteen, one is to fourteen का ट्रेड आपको यहाँ पे मार्केट में देखने को मिल रहा है। क्यों ये आपको ट्रेड देखने को मिल रहा है? क्योंकि आप एक ऐसे पोजीशन पे एंटर कर रहे हो, एक ऐसे सिचुएशन पे एंटर कर रहे हो जहाँ पे आपका डबल कंफर्मेशन मार्केट में हो रहा है। अब क्वेश्चन ये आता है कि यहाँ पे भी तो ब्रेकआउट हुआ था, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, तो हमने यहाँ पे एंटर क्यों नहीं किया और मैं यहाँ पे क्यों नहीं बताया? इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप ध्यान से स्ट्रेटजी समझो, कहीं पे भी आपको एंटर नहीं करना। देखिए इस पोजीशन में अगर देखोगे तो यहाँ पे क्या था, यहाँ से पूरा रेट चेंज हुआ। सबसे पहला 9:15 में कोई भी स्ट्रेटजी में बताया हूँ उसमें कभी मैं नहीं बोला हूँ कि 9:15 में आपको एंटर करना है। ये स्ट्रेटजी में 9:15 में एंटर नहीं करना है, 1 मिनट टाइम फ्रेम में 9:16 से देखना है। 9:16 में देखोगे तो ये VWAP के नीचे है और ऊपर ये DCPR red है, मतलब क्या है कि कॉल हमें लेना है, क्या कॉल हमें नहीं लेना है, ठीक है। उसके बाद देखोगे 9:17 कैंडल आता है। 9:17 में क्या होता है कि ये VWAP के ऊपर गया, मतलब क्या हुआ, ये बताया कि कॉल आप ले सकते हो, DCPR red से ग्रीन हो गया, ये बता बता रहा कि कॉल ले सकते हो। लेकिन ये कैंडल क्लोज करता है यहाँ पे, मतलब अगर मैं यहाँ पे एंट्री बनाऊंगा तो स्टॉप लॉस इतना बड़ा लूँगा क्या? नहीं ना, इतना बड़ा स्टॉप लॉस मैं नहीं लूँगा। तो जब मैं इतना बड़ा स्टॉप लॉस नहीं लूँगा तो फिर मैं नेक्स्ट ट्रेड का वेट करूँगा जहाँ पे दोनों एक डायरेक्शन में हो। यहाँ पे एक डायरेक्शन में हुआ, इधर मैं अपना एंट्री बनाया। अब देखते हैं नेक्स्ट ट्रेड। नेक्स्ट ट्रेड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या हमारा नेक्स्ट ट्रेड बना या फिर नहीं बना, आप देखोगे ये फॉल कर रहा, ठीक है, ये फॉल कर रहा। फॉल करते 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 क्या होता है, यहाँ पे नीचे से ये कुछ ऐसा पैटर्न बनाते हुए इसको ब्रेक कर देता है, ब्रेक करता है और ये हाई लगाता है यहाँ पे और ये वीवैप बनता है यहाँ पे। क्या हमें यहाँ पे इस स्पॉट में 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस मिल रहा है क्या? एक बार मैं यहाँ पे आकर चेक करूँगा कि इस कैंडल के ऊपर अगर मैं एंटर करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं वीवैप के नीचे स्टॉप लॉस लगता हूँ, क्या 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस आया? नहीं, 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस आया। मैं यहाँ पे एंटर नहीं करूँगा। आपके अगर रिस्क मैनेजमेंट के अंदर ये चीज़ आएगा तो आप एंटर कर सकते हो। मैं पोजीशन साइजिंग रिस्क मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग लेता हूँ, तो यहाँ पे मैं एंटर ना कर, नहीं करूँगा और इस पोजीशन पे भी मेरा एंट्री नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसके नीचे आप देख रहे हो फिर से इतना बड़ा स्टॉप लॉस बनेगा। जहाँ पे छोटा स्टॉप लॉस बनेगा मुझे वहीं पे एंट्री करना है, हर जगह पे ध्यान नहीं देना है। और ये स्ट्रैटेजी हर जगह पे काम करेगा, Nifty हो, बैंक Nifty हो, फिन Nifty हो, स्टॉक हो, सेंसेक्स हो, हर जगह पे काम करेगा। और ये strategy same to same strategy हमने कोर्स में बताया है और थोड़ा एडवांस लेवल भी बताया है। तो अगर आपको सीखना हो तो आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। जिसको ज्वाइन करने के बाद आपको कहीं ना कहीं ज्वाइन करने के बाद आपको कहीं ना कहीं 3 कोर्स दिया जाएगा, जो कि 35 प्लस आवर का कंटेंट होगा। साथ ही साथ एडवांस cpr indicator भी आपको मिल जाएगा फ्री में। जो ये इंडिकेटर है आपको ये फ्री में मिल जाएगा, जिसको यूज़ करके आप मार्केट में प्रॉफिट कर सकते हो। और आपको अगर लग रहा हो कि प्रॉफिट नहीं होता है तो आज का आप लाइव स्ट्रीम चेक कर सकते हो। आज हमने लाइव स्ट्रीम किया था, लाइव में हमने अपने जो भी व्यूअर थे उनको प्रॉफिट लाइव में मार्केट में दिलवाया। अब आते हैं नेक्स्ट पोजीशन पे। यहाँ पे देखिए इतना स्ट्रांगली मार्केट ऊपर गया। अब क्वेश्चन ये आता है कि जब भी मार्केट कुछ ऐसा पोजीशन में पहुँचे जहाँ पे एक बार ब्रेकआउट हो, एक बार ब्रेकडाउन हो, एक बार ब्रेकआउट हो, एक बार ब्रेकडाउन हो, तो इससे हम लोग बच कैसे सकते हैं? इससे बचने का सबसे सिंपल तरीका क्या है कि हमेशा चार्ट का आप लेफ्ट हैंड साइड देखो। लेफ्ट हैंड साइड जब भी आप चार्ट का देखोगे आपको बहुत सारा चीज़ चार्ट आपको बता देगा। जैसे कि आप मुझे यहाँ पे बता रहा चार्ट, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस, इस लाइन को अगर मैं इधर से लेकर यहाँ तक कनेक्ट करता हूँ, क्यों इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ इधर तक, ठीक है, इसको मैं कनेक्ट किया और नीचे जो मार्केट ने लो बनाया उसको मैं कनेक्ट, कनेक्ट करता हूँ इधर, ठीक है, इधर से लेकर इसको मैं इधर कनेक्ट करता हूँ। अब मुझे क्या समझ में आ गया कि अगर मुझे अब एंट्री करना है मार्केट में, मुझे अगर एंट्री करना है तो मेरा कोशिश क्या होगा, ब्रेकआउट पे एंट्री करूँगा। लेकिन मुझे क्या दिख रहा कि जब मार्केट में ब्रेकआउट हुआ, एक बार ब्रेकआउट फेल हुआ बट ये लो ब्रेक हुआ क्या? नहीं हुआ। फिर से मार्केट ब्रेकआउट हुआ बट फेल हुआ, तो क्या ये लो फिर से ब्रेक हुआ क्या? नहीं हुआ। मतलब क्या हो रहा कि ब्रेकआउट तो हो रहा बट लो भी ब्रेक नहीं हो रहा मार्केट में, मतलब कहीं ना कहीं मार्केट इस पोजीशन पे साइड पे। अगर यहाँ पे मैं एंट्री किया हूँ और मेरा अगर स्टॉप लॉस चला गया तो मेरा कोशिश क्या होगा, ये बॉक्स का ब्रेकआउट होगा तब मैं एंट्री करूँगा और स्टॉप लॉस अपना वी के नीचे लगाने का कोशिश करूँगा। अब अगर मान लीजिए यहाँ पे मैं एंट्री बनाता हूँ, वी के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखता हूँ, कितना पॉइंट का स्टॉप लॉस आ रहा, 46 पॉइंट का, ठीक है।
अगर 46 पॉइंट का स्टॉप लॉस आ रहा, अगर मैं लेना चाहूँगा तो इस ट्रेड को ले सकता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं चालीस बयालीस पॉइंट का हमारा जो स्टॉप लॉस रहता है उसी के आसपास का है। तो ये अगर स्टॉप लॉस हमने मान लीजिए कि ये ट्रेड को हमने प्लान किया, यहाँ पे हमें बाई करना है, कितना पोजीशन लेना है। अब बात यहीं से आता है कि मान लीजिए कि मैं इस ट्रेड में एंट्री बना लेता हूँ। एंट्री बनाने के बाद क्या होता है, कुछ लोगों को लगता है कि दस पॉइंट मार्केट ऊपर जाएगा, कुछ लोगों को लगता है पाँच पॉइंट, किसी को लगता है सौ पॉइंट मार्केट ऊपर जाएगा। बट हमें कैसे इस ट्रेड में बने रहना है, हमें क्या करना है, फिर से इंडिकेटर में आना है। इंडिकेटर में आने के बाद हमें आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, ये ऑप्शन में आप एट थर्टीन ट्वेंटी वन को आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। एट थर्टीन ट्वेंटी वन को अगर जैसे ही मैं ऑन करता हूँ, ये मुझे अब बता देगा कि ट्रेड से एग्जिट कब होना है और एग्जैक्ट जगह ट्रेड में मुझे एंट्री कब करना है। और क्या ये इंडिकेटर मुझे हेल्प कर सकता है अपना एसएल को छोटा करने में? बिल्कुल हेल्प कर सकता है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखो कि मैं जब स्टॉप लॉस यहाँ पे लगाया हूँ, अब मेरे पास और कौन कौन सा ऑप्शन है स्टॉप लॉस को चेंज करने के लिए। सबसे पहले मेरे पास ये मिड सीपीआर का ऑप्शन है स्टॉप लॉस चेंज करने के लिए। उसके बाद मेरे पास ये जो रेड लाइन नीचे है, यहाँ पे स्टॉप लॉस चेंज करने के लिए ऑप्शन है कि मैं अपना स्टॉप लॉस यहाँ पे ट्रिगर कर सकता हूँ, यहाँ पे ट्रेल कर सकता हूँ। मान लीजिए कि अपना स्टॉप लॉस को मैं यहाँ पे ट्रेल किया, कितना हुआ थर्टी थ्री पॉइंट का। फिर ऊपर मैं स्टॉप लॉस को अपना ट्रेल किया तो कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस मेरा आ जाता है। अगर आप यहाँ पे देखो तो स्टॉप लॉस मेरा आ रहा है सोलह पॉइंट का, सिक्सटीन पॉइंट स्पॉट चार्ट का मैं बात कर रहा हूँ। स्पॉट चार्ट में सोलह पॉइंट का स्टॉप लॉस था और मार्केट ने जो हाई बनाया, कितना पॉइंट का मार्केट ने हाई बनाया यहाँ पे, लगभग ढाई सौ पॉइंट का। क्यों ये हुआ? क्योंकि हमें यहाँ पे पता चल गया था कि E M A three E M A का जो मार्केट को सपोर्ट मिला है, हमारे लेवल से मार्केट को सपोर्ट मिलता जा रहा है और मार्केट हमेशा ऊपर जाता जा रहा है। अब इसमें प्रॉफिट कब करना है, जब आपका ई एम ए के नीचे कैंडल क्लोज कर दे, आप इधर अपना एग्जिट कर सकते हो, या फिर कहीं भी आपको एम टाइप पैटर्न अपसाइड में दिखे, जैसे कि यहाँ पे आप डबल टॉप देख रहे हो, ये सब जगह पे आप चाहोगे तो एग्जिट कर सकते हो। बाकी अगर आप कैंडल लो का लगाना चाहते हो स्टॉप लॉस तो वो भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। अब बात करते हैं कि ये हमने देख लिया बैंक निफ्टी में। अब निफ्टी की तरफ चलते हैं, निफ्टी में देखने की कोशिश करते हैं क्या निफ्टी में ये वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। निफ्टी में भी कुछ चार्ट हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। पहले यहाँ पे मैं सारा कुछ हटा देता हूँ, कोई रैंडम डे यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। मान लीजिए कि मैं तेईस तारीख को ले लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं ले लिया। सेम चीज़ यहाँ पे समझना, ब्रेकआउट हुआ, वीवैप भी वहीं पे था, डीसीपीआर भी वहीं पे था, एग्जैक्ट जगह पे आपका एंट्री होगा, ठीक है, एग्जैक्ट जगह पे एंट्री होगा। एक बार आप इसको थोड़ा सा क्लोज कर दो ताकि आपको ये थोड़ा चार्ट ज़्यादा जैसे दिखे, ठीक है। अब आप चार्ट को देखो, यहाँ पे देखोगे तो वीवैप यहाँ पे था, डीसीपीआर यहाँ पे था। अगर यहाँ पे मैं एंट्री करने की कोशिश करूँगा तो मैं कहाँ पे एंटर करूँगा, यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाऊंगा इस पोजीशन पे। क्या ये मेरे लिए प्रेफरेबल होगा? नहीं होगा। तो मैं कोशिश करूँगा ऐसा जगह एंटर करने के लिए जहाँ दोनों का डायरेक्शन सेम होगा। अब मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे डीसीपीआर का रेजिस्टेंस है और ये पहले ही मुझे पता चल चुका था कि रेड है, रेड कलर का रेजिस्टेंस बना हुआ, अगर इससे नीचे मार्केट आता है तो मार्केट और बड़ा फॉल कर सकता है। उसी टाइम पे मार्केट क्या करता है, डीसीपीआर को ब्रेक करता है और साथ ही साथ वीवैप को ब्रेक कर देता है।
तो जहाँ पे ब्रेकडाउन होता है उस पोजीशन पे अगर मैं एंट्री बनाने की कोशिश करता हूँ और ये मिड लाइन के ऊपर अपना स्टॉप लॉस रखता हूँ तो कितना पॉइंट का स्टॉप लॉस आ रहा है, लगभग साढ़े चार पॉइंट का स्टॉप लॉस आ रहा। मैं फर्स्ट कैंडल का लो के नीचे भी स्टॉप लॉस लगाता हूँ, मान लीजिए यहाँ का भी स्टॉप लॉस लगाता हूँ तो वन इस टू फाइव का ट्रेड मुझे मिल रहा है, ठीक है। आपको यहाँ पे तेईस पॉइंट दिखेगा, बट आप स्टॉप लॉस देखो साढ़े चार पॉइंट का आपको स्टॉप लॉस मिल रहा है, वन इस टू फाइव का ट्रेड आपको ईजिली मिल जा रहा है। तो इसी इसी तरह से आपको जहाँ भी सेटअप मिलेगा, जैसे आप देखो ना कितना एग्जैक्ट सेटअप आपको यहाँ पे मिला, इतना छोटा स्टॉप लॉस, ठीक है, इतना छोटा स्टॉप लॉस आपको मिला। ये ग्रीन लाइन के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है। अब हमेशा कोशिश करना है स्टॉप लॉस को छोटा करने के लिए, अगर छोटा स्टॉप लॉस मिल जाएगा तो वो ज़्यादा बेटर आपके लिए होगा। अब मैं आपको सेंसेक्स का एक चार्ट दिखा देता हूँ, सेंसेक्स में काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। सेंसेक्स में दिखाऊँ तो सेंसेक्स में यहाँ पे आपको वीवीएफ नहीं दिख रहा है, आप लगा कर देखना अगर दिखे तो, इसलिए मैं आप रिलायंस पे आ जाता हूँ। रिलायंस के चार्ट पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो आप देखो एग्जैक्ट पोजीशन पे ये रेड बना हुआ है जो हमें बता रहा है कि मार्केट फॉल करेगा और वीवीएफ से मार्केट फॉल कर रहा है। यहाँ पे कितना बड़ा स्टॉप लॉस आपका है वो देख लो आप। एंट्री करने से पहले आपको स्टॉप लॉस देखना है, इस पोजीशन से आपका एंट्री हो रहा है, रेड लाइन के पास आपका स्टॉप लॉस लगाना है। टारगेट अगर आप देखोगे तो आपको टारगेट कितना मिल रहा है, वन इस टू थ्री पॉइंट लगभग four one, one is to three point five का आपको ट्रेड यहाँ पे मिल रहा है। छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ बड़ा target. H D F C bank भी देख लेते हैं, H D F C bank में काम किया या फिर नहीं किया। यहाँ पे भी देखोगे एग्जैक्ट सेम पोजीशन। ये सब जगह पे आपको एंटर नहीं करना, ये सब जगह पे आप इंटर अगर कर रहे हो, ठीक है, इधर अगर आप पुट एंटर कर रहे हो तो ये आपका तुक्का वाला पुट हो सकता है। लेकिन अगर आप ये इस जगह पे पुट एंटर कर रहे हो जहाँ पे डी सी पी आर का रेसिस्टेंस मिला हुआ है और साथ ही साथ आपको क्या दिख रहा कि वहाँ पे पी एफ का रेजिस्टेंस मिला हुआ, तो वहाँ पे एग्जैक्ट आपका एंट्री होगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि बी टी सी में और कैसे ये गोल्ड में काम करता है। तो बी टी सी के लिए अब मैं आपको रूल क्या बताया था कि आपको फाइव मिनट एंड फिफ्टीन मिनट पे आ जाना है। तो अगर यहाँ पे मैं फाइव मिनट पे आपको दिखाऊँ, थोड़ा सा मैं ये सब क्लोज़ करता हूँ, फाइव मिनट पे आपको थोड़ा सा दिखाऊँ तो आपको दिखेगा यहाँ पे एग्जैक्ट एग्जैक्ट पोजीशन दिखेगा। आप देखिए इस पोजीशन से मार्केट फॉल किया, ठीक है, इस पोजीशन से मार्केट फॉल किया। आप देखो दोनों आसपास है और वहीं से मार्केट फॉल करा इतना बड़ा, यहाँ से मार्केट ऊपर गया, क्या एक जगह पे नहीं था क्या, यहीं से मार्केट ऊपर गया, इसी पोजीशन से मार्केट नीचे गया। आप देखो अब बात यह आता है कितना पिप्स का स्टॉप लॉस लेना है, कितना पॉइंट का स्टॉप लॉस लेना, वो आपके रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर डिपेंड करेगा। बट आपको मैं बोलूँगा कि कभी भी बड़ा स्टॉप लॉस लेने की कोशिश मत करना। जैसे बैंक निफ्टी निफ्टी के लिए बताया सेम ऐसे ही आपको ट्राई करना है। यहाँ पे भी देखो एग्जैक्ट पोजीशन पे मार्केट सेलिंग आया, एग्जैक्ट पोजीशन पे मार्केट सेलिंग आया, एग्जैक्ट पोजीशन पे मार्केट सेलिंग आया, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आपको देखना पड़ेगा। आप फिफ्टीन मिनट पे भी देख लोगे तो वहाँ पे भी आपको समझ में आता हुआ दिखेगा। फिफ्टीन मिनट पे मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देख लो, किसी दिन का भी आप चार्ट देख लो। देखो यहाँ पे जब मार्केट में मोमेंटम आया इतना बड़ा, इस वक्त क्या हुआ था, यहाँ पे जब मोमेंटम आया डी सी पी आर यहीं पे वी का सपोर्ट और मार्केट यहाँ से बूम कर गया, बहुत बड़ा मार्केट यहाँ से अपसाइड का मोमेंटम देता है, ठीक है। इतना बड़ा आप अपसाइड का मोमेंटम देख रहे हो। अब आपको एक बार मैं गोल्ड का दिखा देता हूँ।
ठीक है, एक बार मैं आपको गोल्ड का दिखा देता हूँ, गोल्ड में काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। गोल्ड में देखो आप एग्जैक्ट एंट्री मार्केट फॉल, उसके बाद और देख लो, एक ही एंट्री नहीं मिलेगा, बहुत सारा एंट्री मिलेगा। यहाँ पे देखो एग्जैक्ट एंट्री मार्केट बूम, उसके बाद देखो ये सब पोजीशन पे थोड़ा अवॉइड करना इस सेटअप के अकॉर्डिंग एंटर करने के लिए, जब ये काफ़ी दूर हो। कितना हम लोग को गोल्ड में स्टॉप लॉस लेना, गोल्ड में स्टॉप लॉस कोशिश करना, अगर हो पाए तो ज़्यादा बेटर है। गोल्ड में ट्राई करना बीस पिप्स का स्टॉप लॉस लेने का। जैसे मान लीजिए कि मुझे यहाँ पे एंट्री करना, तो यहाँ पे मैं लगाकर अगर देखता हूँ तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाकर तो कितना पिप्स का स्टॉप लॉस मेरा बन रहा है, ये कहीं ना कहीं सेवेंटी पिप्स का स्टॉप लॉस बन रहा है। तो ये ट्रेड मैं अवॉइड करूँगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ मैं जहाँ भी ट्रेड लेने की कोशिश करूँगा वहाँ देखूँगा क्या मेरा जो ट्रेड है बीस पिप्स, पच्चीस पिप्स, तीस पिप्स के अंदर आ रहा क्या। अगर आ जाता तो वहाँ पे मैं एंट्री बनाने की कोशिश करूँगा। जैसे ये पोजीशन देख लो, यहाँ पे अगर मैं ट्रेड बनाने की कोशिश करूँगा मान लीजिए, क्योंकि वीवेप के ऊपर सपोर्ट है, डी सी पी आर का वहाँ पे रेसिस्टेंस है, सॉरी डी सी पी आर का भी वहाँ पे सपोर्ट है। तो अगर यहाँ पे मैं लॉन्ग करूँगा तो कितने पॉइंट का स्टॉप लॉस आएगा मुझे देखना है। ब्लैक लाइन के नीचे कितना पॉइंट का आ रहा, वन पॉइंट फोर एट, ठीक है, वन पॉइंट फोर एट का स्टॉप लॉस आ रहा, मतलब कि मैं यहाँ पे एंटर कर सकता हूँ। मेरा कहीं ना कहीं यहाँ पे चौदह पिप्स का स्टॉप लॉस जाएगा, बीस पिप्स का मैं आराम से ले सकता हूँ। चौदह पिप्स का स्टॉप लॉस आ रहा है और मुझे टारगेट कितना मिलेगा, एक सौ दस पिप्स का यहाँ पे टारगेट मिल रहा है, ठीक है। और हमारे रेसिस्टेंस से ही मार्केट अच्छा फॉल किया। तो यही है, कोई भी सेटअप हो उसको आप हर जगह पे काम कर सकते हो, बस आपको यूज़ करना आना चाहिए और टाइम फ्रेम आपको पता होना चाहिए कौन सा टाइम फ्रेम पे ट्रेड करने से आपको प्रॉफिट हो सकता है और कहाँ पे एग्जैक्ट एंट्री होगा। कहीं पे भी एंटर मत कर जाना, कहीं पे भी बीच में एंट्री होगा तो एंटर मत करना। ये देखो कितना अच्छा पोजीशन था, आप जितना अच्छा वेट करके एंट्री करोगे उतना अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो। मान लीजिए कि यहाँ पे मुझे अगर सेल करना होता मार्केट में, ठीक है, अगर इस पोजीशन पे मुझे सेल करना होता तो मान लीजिए कि इधर मैं सेल किया, अब मुझे स्टॉप लॉस चेक करना है, क्या मेरा स्टॉप लॉस छोटा बन रहा क्या। ब्लैक लाइन के ऊपर मैं देख रहा हूँ तो फिर से यहाँ पे सेम स्टॉप लॉस बन रहा है वन पॉइंट फोर टू का, मतलब चौदह पिप्स का स्टॉप लॉस है मैं आराम से यहाँ पे उठा सकता हूँ, कोई इशू नहीं होने वाला है। और यहाँ पे मुझे लगभग एक सौ दस पिप्स का टारगेट मिल रहा है। इससे अच्छा क्या होगा, वन इस टू एट का ट्रेड आपको मिल रहा है, ठीक है, वन इस टू एट का ट्रेड आपको मिल रहा है और फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे है, तो कोई परेशानी कोई दिक्कत भी नहीं है। मोमेंटम आएगा, आप आराम से बैठ के वेट कर सकते हो, क्योंकि twenty four into seven market open रहेगा और twenty four into five market open रहेगा crypto forex में, तो कोई इशू नहीं होने वाला। जितना चाहोगे उतना आप होल्ड कर सकते हो। तो आई थिंक वीडियो आपको समझ में आएगा, वीडियो इंपॉर्टेंट लगा होगा। अगर वीडियो समझ में आया, अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट में हमें फीडबैक देकर जाना, और अगर आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो वो भी मुझे वीडियो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.